दक्षिण भारतीय सिनेमा के मशहूर एक्टर सूर्या उनचास साल के हो चुके हैं। सूर्या का जन्म 23 जुलाई 1975 को तमिलनाडु की राजधानी चेन्नई में हुआ था। बता दें कि सूर्या का असली नाम सरवनन शिव कुमार है। वे तमिल एक्टर शिव कुमार के बेटे हैं। सूर्या दक्षिण भारतीय सिनेमा का एक चर्चित नाम है। कभी वे पहचान छिपाकर कपड़ा फैक्ट्री में काम करके एक हज़ार रुपये कमाते थे, लेकिन आज उनके पास करोड़ों रुपए की संपत्ति है। आइए आज उनके जन्मदिन के मौके पर आपको उनकी स्ट्रगल स्टोरी, उनके फिल्मी कैरियर और उनकी नेटवर्थ के बारे में बताते हैं। सूर्या के पिता एक्टर थे, फिर भी सूर्या फिल्मी दुनिया में काम नहीं करना चाहते थे। फिल्मी दुनिया में आने से पहले वे एक कपड़ा फैक्ट्री में काम करते थे। उन्हें बदले में एक हज़ार रुपये मिला करते थे। उन्होंने आठ महीने तक कपड़ा फैक्ट्री में काम किया। हालाँकि एक्टर अपनी पहचान छिपा कर रखते थे। वे नहीं चाहते थे कि किसी को पता चले कि वे एक्टर शिव कुमार के बेटे हैं। सूर्या चाहते थे कि वे अपने दम पर अपनी पहचान बनाएँ, इसलिए वे अपनी पहचान छिपा कर रखते थे। अपने एक इंटरव्यू में एक्टर ने कहा था कि कॉन्फिडेंस, मेमोरी पावर, फाइटिंग और डांसिंग स्किल्स की कमी के चलते कैरियर के शुरुआती दौर में मुझे काफ़ी परेशानी हुई। उस दौरान मेरे मेंटर रघुवरन थे। उन्होंने पिता से अलग खुद की आइडेंटिटी कैसे बनाई जाए ये सिखाया था। 22 साल की उम्र में फिल्म नेरुक्कु नेर से सूर्य का डेब्यू हुआ था। हालाँकि साल उन्नीस सौ पचानवे में उनका डेब्यू फिल्म आसाई से हो सकता था जब वे 20 साल के थे, लेकिन उनकी एक्टिंग में दिलचस्पी नहीं थी। इस वजह से उन्होंने इस फिल्म को ठुकरा दिया था, लेकिन किस्मत को उनका एक्टर बनाना ही मंजूर था। उन्नीस सौ संतानवे में मणिरत्नम द्वारा प्रोड्यूस की गई नेरुक्कु नेर के बाद एक्टर ने पीछे मुड़कर नहीं देखा। सूर्या को सबसे पहले बड़ी और ख़ास पहचान फिल्म नंदा ने दिलाई थी। साल 2001 में रिलीज हुई इस फिल्म के लिए सूर्या को तमिलनाडु स्टेट फिल्म अवार्ड में बेस्ट एक्टर के अवार्ड से सम्मानित किया गया था। उन्होंने अपने कैरियर में रक्त चरित्र, कादले निमद्धि, अनजान, कणयन रवन, चौबीस, श्री काका काका कृष्णा, सिंघम और नीना तत्तु यारो सहित कई शानदार फ़िल्में दी हैं। सूर्या ने अपने 27 साल के फिल्मी कैरियर में खूब शोहरत के साथ खूब दौलत भी कमाई है। वे साउथ के हाईएस्ट पेड एक्टर में से एक हैं। टाइम्स ऑफ़ इंडिया के एक रिपोर्ट्स के मुताबिक एक्टर की टोटल नेटवर्थ 350 करोड़ रुपए है।